Hello friends, BSc second semester chemistry unit three chemistry of nucleic acid. तो आज हम इसमें बात करने वाले हैं Watson and Crick model of DNA, DNA का वाट्सन एवं क्रिक का मॉडल, ठीक है। तो यार टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट होने वाला, बहुत ही आसानी से देख सकते हो, इसे समझेंगे। ये DNA की द्विकुंडलित संरचना पर ये मॉडल आपका दिया गया है, ठीक है। DNA की जो द्विकुंडलित संरचना है उस पर ये मॉडल आपका दिया गया है, ठीक है। तो बहुत ही आसानी से इसको आज हम लोग समझेंगे, ठीक है। DNA का वाट्सन एवं क्रिक मॉडल, तो यार प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखना, ठीक है। तो देखो DNA का वाट्सन एवं क्रिक मॉडल जेडी वाट्सन तथा एफ एच क्रिक ने DNA अणु का कार्यकारी मॉडल प्रस्तुत किया। इसके लिए उन्हें सन उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार मिला। मतलब कि जेडी वाट्सन और एफ एच क्रिक ने DNA का जो मॉडल दिया, कार्यकारी मॉडल प्रस्तुत किया, इसके लिए उन्हें उन्नीस सौ बासठ में नोबेल पुरस्कार भी मिला, ठीक है। और ये जो मॉडल है ये DNA की द्विकुंडलित संरचना पर दिया गया, ठीक है। अब थोड़ा आपको DNA के बारे में बेसिक बता दें, ठीक है, जिससे आपको आगे की बातें समझ में आए, ठीक है। तो DNA का बेसिक समझ लो। देखो DNA में तीन प्रकार के क्षारक उपस्थित होते हैं, ठीक है। देखो आपका DNA में कौन-कौन सी चीज़ें उपस्थित होती है, फास्फोरिक अम्ल, डीऑक्सीराइबोज और नाइट्रोजनी कार्बनिक क्षारक, ठीक है। DNA में कौन-कौन उपस्थित होता है, फास्फोरिक अम्ल, डीऑक्सीराइबोज, नाइट्रोजनी कार्बनिक क्षारक। अब नाइट्रोजनी कार्बनिक क्षारक दो प्रकार से हो सकते हैं, प्यूरीन, पिरामिडीन, ठीक है। अब प्यूरीन के भी टाइप होंगे, देखो एडिनिन और गुआनिन, एडिनिन हो गया और फिर गुआनिन, फिर इसी प्रकार पिरामिडीन के थायमिन और साइटोसिन, ठीक है। एडिनिन को ए से, गुआनिन को जी से, थायमिन को टी से और साइटोसिन को सी से, ठीक है, डिनोट करते हैं। तो ये बात याद रखना, अभी आपका इस पे यूज होगा, ठीक है। तो ये है आपका DNA का वाट्सन एवं क्रिक मॉडल के लिए आपका DNA का थोड़ा सा बेसिक, जो कि हमने इसके पहले वाले वीडियो में देखा। अब ये जो DNA की आपको संरचना दिख रही है, ये द्विकुंडली संरचना है इसकी, इसी पे आपका ये मॉडल लगाया गया है, ठीक है। तो चलो देखते हैं कैसे। तो ये इतनी बात तो आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब आगे देखो, इस पे आपको समझाते हैं कैसे ये क्या होगा, आपका द्विकुंडली संरचना है और इस पे कैसे मॉडल आपका वाट्सन और क्रिक ने लगाया, ठीक है। तो पढ़ो, प्रत्येक DNA अणु दो प्रति समांतर एंटी पैरेलल पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का बना होता है और दोनों श्रृंखलाएं एक दूसरे के चारों ओर स्पिरिली सर्पिलाकार क्रम में विन्यासित होती, मतलब एंटी पैरेलल होती दोनों और स्पेरिली, ठीक है, सर्पिलाकार क्रम में विन्यासित होती। देख सकते हो ये दोनों एक दूसरे के एंटी पैरेलल हैं, ठीक है। दोनों जो आपकी है ये दोनों एक दूसरे के एंटी पैरेलल हैं। और क्या है, देखो कहा गया ना कि दो प्रति समांतर पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं का बना होता है और सर्पिलाकार क्रम में विन्यासित होती है, ठीक है। अगला पॉइंट, दोनों श्रृंखलाएं विपरीत दिशा में कुंडलित होती हैं, जिसके एक श्रृंखला का थ्री डैश सिरा दूसरे के फाइव डैश सिरे पर पास स्थित होता है, ठीक है।
देख सकते हो ये एक दूसरे के विन्यासित स्थित है, एक का थ्री डैश और दूसरे का फाइव डैश से होता है, ठीक है। तो ये पूरा देख सकते हो, ये आपका डीएनए की द्विकुंडली संरचना है, ठीक है। तो यही बात है। आप देखो बात करें ये जो आपकी डीऑक्सी राइबोज शर्करा डीएनए में उपस्थित होती है, डीएनए में कौन सी शर्करा होती है? डीऑक्सी राइबोज, ठीक है। कौन सी शर्करा? डीऑक्सी राइबोज होती है। तो शर्करा जो डीऑक्सी राइबोज है, ठीक है, इसी से आपको इसका मॉडल देखना है, ठीक है। जो डीऑक्सी राइबोज शुगर इस पे उपस्थित होती है, इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं? देखो ये जो शुगर है ये पेंटोज शुगर होती है। कैसी शुगर होती है? पेंटोज शुगर, ठीक है। पेंटोज शर्करा होती है ये आपकी, ठीक है। तो पेंटोज शर्करा को अगर हम प्रदर्शित करना चाहें तो किससे कर सकते हैं? देखो ऐसे, देखो पेंटोज शुगर को आप ऐसे प्रदर्शित कर सकते हो, यहाँ पे ये, ये ऐसे यहाँ पे और बीच पे आप एस लिख सकते हो, ठीक है, शुगर। तो ये आपकी पेंटोज शुगर होती है, ठीक है। इसको आपको मतलब पाँच कार्बन है ना, तो इसको ऐसे पी और बीच में एस लिखकर पेंटोज शुगर को हम लोग डिनोट करेंगे, ठीक है। अभी आपको आगे पता चलेगा, ठीक है। और ये जो एडिनिन, गुआनिन, साइटोसिन और थायमिन है, इसको आप ऐसे लिख सकते हो कोष्ठ के अंदर ए, फिर गुआनिन को आप इसी प्रकार जी, ठीक है, इसी टाइप से आप लिख सकते हो। यहाँ पे ए हो जाएगा, फिर आपका गुआनिन को भी प्रदर्शित कर सकते हो जी, ठीक है, और साइटोसिन को भी सी से, और थायमिन को टी से, और साइटोसिन को सी से, ठीक है। तो इतना ये आप समझ में आ रहा होगा, ठीक है। पेंटोज शुगर ये हो गई, और आपके देख सकते हो यहाँ पे आपको ये यूज होंगे, ठीक है, pentose sugar, adenine, thymine, guanine और साइटोसिन, ठीक है। तो ये बात है। तो एडिनिन आपका ए से, थायमिन टी से, गुआनिन जी से और साइटोसिन सी से, ठीक है। आप बात करें जो एडिनिन, थायमिन, गुआनिन और साइटोसिन है, इसका हम लोग देखो क्या करते हैं, साइटोसिन और गुआनिन का आपको याद रखना है, एडिनिन और थायमिन डबल बॉन्ड से जुड़ेगा और साइटोसिन हमेशा गुआनिन से ही जुड़ेगा और ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ेगा। क्या याद रखना है, एडिनिन हमेशा थायमिन से जुड़ेगा डबल बॉन्ड से, साइटोसिन हमेशा गुआनिन से, ठीक है। तो ये बात याद रखनी। आप चलो बनाते हैं इसका हम लोग स्ट्रक्चर पूरा, ठीक है। यहाँ पे देखो पी आपको लिख देना और बीच पे लिखना है एस, ठीक है, पेंटोज शुगर हो जाएगी, ठीक है। आप देखो यहाँ पे अगर बात करें, आपको यहाँ पे देखो जैसे हमने मान लो यहाँ पे एडिनिन को जोड़ा, एडिनिन को जोड़ दिया यहाँ पे, तो ये जो एडिनिन जुड़ा हुआ है, देखो एडिनिन को अगर हम लोग यहाँ पे जोड़ते हैं तो ये आपको पता है एडिनिन किससे जुड़ता है, थायमिन से, वो भी डबल बॉन्ड से, ठीक है। तो डबल बॉन्ड से एडिनिन जुड़ता है, तो आपको यहाँ पे सिंपल लगाना है डबल बॉन्ड और थायमिन को जोड़ देना है। एडिनिन हमेशा थायमिन से जुड़ेगा और डबल बॉन्ड से जुड़ेगा, ठीक है। कितने बॉन्ड से जुड़ेगा, डबल बॉन्ड से जुड़ेगा, ठीक है, डबल बॉन्ड से जुड़ जाएगा। अब इसी प्रकार आगे भी आप पेंटोज शुगर को लगा सकते हो, ठीक है। और गुआनिन हमेशा किससे जुड़ता है, साइटोसिन से, वो भी ट्रिपल से, ठीक है। तो एडिनिन थायमिन से जुड़ गया। अब यहाँ पे आपको पेंटोज शुगर लगा देनी है, ठीक है। पेंटोज शुगर आपकी यहाँ पे ऐसे लग जाएगी, ठीक है।
तो देख सकते हो ये आपकी पेंटोज शुगर हो गई पूरी, ठीक है। अब इतनी बात हो गई, पेंटोज शुगर जैसे वहाँ पे था वैसे यहाँ पे हो गया, ठीक है। तो ये पेंटोज शुगर इतने तक कोई दिक्कत नहीं। आगे देखो इसी टाइप से मान लो पेंटोज शुगर हम यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है। पेंटोज शुगर आप देख सकते हो पाँच कार्बन इसलिए इसे पेंटोज कहा गया, ठीक है। इसको ऐसे जोड़ देना है आपको, और ठीक है। अब फिर मान लो इसके आगे हमने जोड़ दिया क्या, क्या जोड़ देते इसके आगे, मान लो गुआनिन जोड़ सकते हो, ठीक है। गुआनिन जोड़ दिया तो गुआनिन ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ता हो किससे, साइटोसिन से। तो यहाँ सिंपल ट्रिपल बॉन्ड लगाओ और किससे जोड़ देना है, साइटोसिन से, ठीक है। यहाँ पे आपको सी लिख देना है अर्थात साइटोसिन, और आगे क्या जोड़ देना है, पेंटोज शुगर, ठीक है। क्या जोड़ देना है, पेंटोज शुगर को, ठीक है। तो ये आपकी यहाँ पे पेंटोज शर्करा, पेंटोज शुगर जुड़ जाएगी, ये बॉन्ड आपको ऐसे लगा देना है, ठीक है। तो ये आपकी जुड़ गई पेंटोज शुगर, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है, आसान एकदम। आप देखो आगे देखो, यहाँ पे आपको ऐसे लिख देना पेंटोज शुगर है ना, तो यहाँ पे शुगर लिख दिया। आप देखो आगे भी आप जोड़ सकते हो इसी टाइप से, ठीक है। जैसे ये शुगर जोड़ी वैसे ही आपको आगे भी जोड़ना है। यहाँ पे पी लिखो और यहाँ पे आपको फिर से वही शर्करा लगा देनी पेंटोज वाली, ठीक है। यहाँ पे ये ऐसे हो जाएगा, ये यहाँ पे ये, और बीच में ऐसे हो जाएगा, ठीक है। आपका बीच में ऐसे हो जाएगा। और यहाँ पे मान लो अब हम लोग क्या जोड़ दें इसके साथ, इसके साथ देखो जैसे अभी तक गुआनिन साइटोसिन जोड़ा था, अब मान लो साइटोसिन जोड़ दे तो साइटोसिन किससे जुड़ेगा, गुआनिन से, उसका उल्टा, ठीक है, और किससे, ट्रिपल बॉन्ड से। तो यहाँ पे गुआनिन हो जाएगा और आपका ये पेंटोज शुगर जोड़ देनी है आपको, ठीक है। तो देख सकते हो आसानी से आप जोड़ सकते हो पेंटोज शुगर, यहाँ पे आपका पी हो जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे, ठीक है, पेंटोज शुगर हो गई। अब यहाँ पे जो पेंटोज शुगर इसको आपको ऐसे जोड़ देना है, ठीक है। और यहाँ पे फिर ऐसे पी लिख कर आपको यहाँ पे ऐसे जोड़ देना है पूरा, ठीक है। ये पी लिख कर ऐसे जोड़ देना है। तो ये पूरा स्ट्रक्चर इसका देख सकते हो, आगे भी आप बनाते जा सकते हो, ठीक है। तो इस टाइप से पूरा होता चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा पूरा इस टाइप से, ठीक है। अब आगे, ठीक है, तो और इसका एक सिरा आपका क्या होगा, थ्री डैश, और दूसरा क्या होगा, फाइव डैश, ठीक है। जैसा कि आपको द्विकुंडली संरचना पे हमने बताया था। यार यहाँ पे एक चीज़ गड़बड़ हो गया, सॉरी। ये जो हमने पेंटोज शुगर सीधी लगा दी थी, आपको इसको ऐसे रखना है, मतलब एक बार इसका मुंह नीचे की ओर, एक बार ऊपर की ओर, ठीक है। ऐसे लगा देना, थोड़ा गड़बड़ हो गया था, इसको ऐसे बनाना है, ठीक है। जो नीचे का मुंह कर दिया था उसको ऊपर करना है, ठीक है। मतलब एक तरफ नीचे की ओर और दूसरी तरफ ऊपर की ओर, ठीक है। ऐसे लगानी है आपको पेंटोज शुगर। तो इसको थोड़ा देख लेना, देख सकते हो यहाँ पे ये लग गया, ठीक है। और आपका ये ऐसे जुड़ जाएगा, ये पी से ऐसे, यहाँ पे ऐसे और यहाँ पे ऐसे। बस ध्यान देने की बात ये थी कि आपको इधर उल्टा लिखना है और इधर सीधा, ठीक है। तो आप इसी टाइप से आगे भी जोड़ सकते हो आप, ठीक है। तो उसके लिए सॉरी वो ऊपर गड़बड़ हो गया था, ठीक है, देख लेना। आप देखो यहाँ पे आपका पी हो जाएगा फिर से यहाँ पे, और नीचे जोड़ते उसी टाइप से चले जाना है। यहाँ इस बॉन्ड से जोड़ दो, यहाँ पे ऐसे, ठीक है। आप देखो यहाँ पे ये आपको बॉन्ड लगाना है और यहाँ पे मान लो हमने लिख दिया क्या, फिर जैसे आप लिख सकते हो थायमीन, ठीक है। और फिर थायमीन किससे जुड़ता है, एडेनिन से, तो यहाँ डबल बॉन्ड से आपका एडेनिन जुड़ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे किसको जोड़ दिया हमने, एडेनिन को, ठीक है। और आपका आगे लगा सकते हो क्या, वही पेंटोज शुगर। आप सीधा रखना, इधर उल्टा हो गया था, इधर सीधा, ठीक है।
आगे फिर पी बनाओ और फिर उसको जोड़ दो पूरा, ठीक है। यहाँ पे इस टाइप से जुड़ गए। अब इसी टाइप से नीचे भी आप बनाते जा सकते हो यार, ठीक है। जैसे यहाँ तक बन गया वैसे नीचे भी आप बना सकते हो पूरा, ठीक है। तो चलो नीचे भी बनाते हैं आपका। तो यहाँ पे देखो पी हो गया, ये आपका ऐसे जुड़ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी मान लो ऐसे आपका ये हो गया, ठीक है। और यहाँ पे आपका पी ए जुड़ गया, यहाँ पे एस बना दिया। अब इसी टाइप से आगे मान लो किसी को जोड़ दो, कैसे अभी थायमिन को जोड़ा, अब आप एडिनिन जोड़ सकते हो। किससे जुड़ेगा, ट्रिपल बॉन्ड, वो सॉरी डबल बॉन्ड से। तो एडिनिन आपका थायमिन से जुड़ेगा, वो भी किससे, डबल बॉन्ड से, ठीक है। यहाँ डबल कर लेना, ट्रिपल हो गया था सॉरी, डबल बॉन्ड से, ठीक है। तो और ये जो बॉन्ड है आपकी हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, ठीक है। ये कौन से बॉन्ड होते हैं, double hydrogen bond, triple hydrogen bond है ये सारे, ठीक है। दुर्बल वीक हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, तो इसको याद रखना, ठीक है। ये कौन से बॉन्ड है, हाइड्रोजन बॉन्ड, ठीक है। यहाँ पे आपका ये पी और बीच में लिख देना एस, ठीक है। तो इसी टाइप से आप पूरा नीचे तक स्ट्रक्चर बनाते जा सकते हो, ठीक है। तो यही है आपका वाट्सन एवं क्रिक मॉडल, जो कि DNA की द्विकुंडली संरचना को परिभाषित करता है, ठीक है। पूरा ये देख सकते हो, ठीक है। तो यही आपका दिया था वाट जे डी वाटसन और एफ एच क्रिक ने, ठीक है। यहाँ फाइव डैश थ्री डैश इस टाइप से आप पूरा मतलब एक का थ्री डैश सीधा दूसरे के फाइव डैश से, ठीक है। इसी टाइप से आपको जोड़ते चले जाना है, ठीक है। अब अगला पॉइंट देखो, यहाँ पे इतना हो गया, कह रहा प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड में नाइट्रोजनी क्षार, डीऑक्सीराइबोज शर्करा तथा फास्फोरिक अम्ल का एक एक अणु होता है, ठीक है। ये बात बताई। और फिर कहा गया एक श्रृंखला के सभी न्यूक्लियोटाइड फास्फेट अणुओं द्वारा फास्फोडाइस्टर बंध द्वारा जुड़े होते हैं। फिर दोनों श्रृंखलाओं के नाइट्रोजनी क्षार आपस में दुर्बल हाइड्रोजन बंध से, ये जो बॉन्ड है वो कौन से बॉन्ड हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड है, ठीक है। कौन से बॉन्ड हैं, हाइड्रोजन बंध है, हाइड्रोजन बॉन्ड है, ठीक है। तो ये बात है। आगे देखो कहा गया आपसे हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े होते हैं। फिर कहा गया डीएनए की दोनों न्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाओं में प्यूरिन तथा पिरामिडीन की मात्रा बराबर होती है, क्योंकि एक श्रृंखला के प्यूरिन दूसरी पिरामिडीन से जुड़े होते हैं। और फिर कहा गया एडिनिन का दूसरी श्रृंखला के थायमिन से संबंध होता है और एडिनिन थायमिन से दो हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा और साइटोसिन जो होता है गुआनिन से तीन हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा जुड़ता है। और दोनों श्रृंखलाओं के बीच बीस एंगस्ट्रॉम की दूरी होती है तथा एक श्रृंखला के बीच की दूरी तीन दशमलव चार एंगस्ट्रॉम होती है, ठीक है। ये पूरा इसका थ्योरी पोर्शन है, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और इसको पूरा पढ़ भी सकते हो, ठीक है। तो ये आपका पूरा डीएनए का वाटसन एवं क्रिक मॉडल जो कि द्विकुंडली संरचना पे इसकी लगा हुआ था, ठीक है। तो देख सकते हो भैया ये था आपका वाटसन एवं क्रिक मॉडल। तो यार वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर देना, ठीक है। ये था आपका डीएनए का वाटसन एवं क्रिक का मॉडल, पूरा आप थ्योरी देख सकते हो यहाँ पे।